नमस्कार साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel SP study point पर। मैं सोनू आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की ये क्लास है B.Sc second year 3rd semester के लिए, जिसमें मैं आज डिस्कस करने वाला हूं Chemistry का ऑब्जेक्टिव मॉडल सॉल्व पेपर, जो आप सबके आगामी एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगा। ऐसे छात्र छात्राएँ जो इस बार सेकेंड ईयर में हैं और उनका एग्ज़ाम ऑब्जेक्टिव पैटर्न पर होना है, यानी कि ओ एम आर सीट पर होना है, उनके लिए क्लास बहुत ही रामबाण सिद्ध होगी। पूरा का पूरा मैंने मॉडल पेपर तैयार किया है आप लोगों के लिए, जो आगे आपको एग्जाम में बहुत ही हेल्प करेगा। दोस्तों 3rd semester में जो आपकी Chemistry है उसका नाम है Chemical Dynamic and coordination chemistry, जिसमें कुल मिलाकर के आठ यूनिट्स हैं। आठों यूनिट्स इंपॉर्टेंट्स हैं और सभी यूनिट्स के इंपॉर्टेंट प्रश्न हमने चूज किया है आज के इस मॉडल पेपर में। दोस्तों आपको बता दें, ये पेपर आपको हल करने के लिए दो घंटे का समय मिलता है और पूर्णांक की बात किया जाए तो पचहत्तर नंबर का आपका पूर्णांक रहता है। पचहत्तर नंबर का पूर्णांक रहेगा और क्वेश्चंस भी पचहत्तर पूछे जाएंगे, पचहत्तर प्रश्न पूछे जाते हैं और प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का रहता है। चलिए दोस्तों क्लास को स्टार्ट करते हैं। सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दीजिएगा इस क्लास को, और जो भी हमारे इस चैनल पर नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ठीक है, तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, दिया गया है the unit of rate of reaction. Rate of reaction की यूनिट क्या होती है? आपका पहला ऑप्शन दिया गया मोल लीटर इनवर्स या मोल इनवर्स लीटर इनवर्स, या ऑप्शन सी है mole inverse litre inverse second inverse, और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है mole inverse litre inverse second. दोस्तों तो यूनिट आपको रेट ऑफ रिएक्शन की जो यूनिट्स होती है वो होती है mole inverse litre inverse second inverse. यहाँ पर जो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आपका दूसरा प्रश्न है दोस्तों, for a reaction N A plus N B gives out product, यानी ये रिएक्टेंट है आपका और ये प्रोडक्ट है, द मॉलिक्यूलरिटी इज। तब आपको क्या बतानी है, एक रिएक्शन दिया गया है, ठीक है, और इसकी अब मॉलिक्यूलरिटी बतानी कि इसकी मॉलिक्यूलरिटी कितनी होगी। तो मॉलिक्यूलरिटी को दोस्तों M प्लस एन के फॉर्म में लिखते हैं। किसके फॉर्म में? M प्लस एन के फॉर्म में लिखते हैं। यहाँ पर जो दिया गया है, यहाँ एन दिया गया है, लेकिन यहाँ पर एम होना चाहिए दोस्तों, M A plus N B होना चाहिए, ठीक है। तो ये आपका जो आंसर हो जाएगा वो एम प्लस एन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एम प्लस एन हो जाएगा। इस प्रकार से आपका जो सही आंसर हो जाएगा option number D correct option हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम बहुत ही तेज़ी से बढ़ने का प्रयास करेंगे क्योंकि आपका एग्जाम बहुत ही नज़दीक है दोस्तों, और आपको लगभग लगभग मैं प्रयास करूंगा कि कल की क्लास में भी एक मॉडल पर पेपर प्रोवाइड करा दूं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर तीन की चर्चा करते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है the rate of chemical reaction depend upon chemical, the rate of chemical reaction किस पर डिपेंड करता है? टाइम पर, प्रेशर पर, या फिर कंसंट्रेशन पर, या ऑल ऑफ दीज। तो दोस्तों आपको बता दें rate of reaction is directly proportional to कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट और प्रोडक्ट, ठीक है, यानी कि the rate of chemical reaction, जो रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन है वो किस पर डिपेंड करता है, टाइम पर, प्रेशर पर, कंसंट्रेशन या ऑल ऑफ these. तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑल ऑफ these, यानी कि rate of chemical reaction depends upon time, pressure, concentration etc. Okay, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन जो हो जाएगा सही वो डी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करते रहिए, बताते रहिए इसका आंसर क्या रहेगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर चार है द रेट ऑफ रिएक्शन दिया गया है, रेट ऑफ रिएक्शन। अब रेट ऑफ रिएक्शन होता क्या है, रेट ऑफ रिएक्शन में क्या होगा, जब इंक्रीज करेगा यानी इंक्रीज रेट ऑफ रिएक्शन तब बढ़ेगा जब टेम्परेचर इंक्रीज करेगा, या रेट ऑफ रिएक्शन डिक्रीज होगा जब इन यानी टेम्परेचर इंक्रीज करेगा, यानी जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो रेट ऑफ रिएक्शन डिक्रीज करेगा, या जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो रेट ऑफ रिएक्शन भी इंक्रीज करेगा, या does not depend on temperature या does not depend upon concentration. तो आपको बता दें दोस्तों, जब रेट ऑफ रिएक्शन इंक्रीज करेगा तब क्या होगा, जब टेम्परेचर इंक्रीज करेगा, जब टेम्परेचर आप बढ़ाएंगे तो रेट ऑफ रिएक्शन भी क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। इसी प्रकार से जो आपका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आपका पांचवा प्रश्न है the rate law for the reaction A plus two B equal to C plus two D. अब आपको बताना है कि इसका रेट लॉ क्या होगा, रेट लॉ क्या होगा। तो रेट लॉ क्या होता है दोस्तों, rate law is directly proportional to A की पावर एक्स बी की पावर वाई, क्योंकि एक्स और वाई का जो मान है वो इक्वल नहीं हो सकता, वो कम ज़्यादा हो सकता है रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के अनुसार। तो ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है rate equal to K A B, या फिर के जो ये है ये नियतांक है दोस्तों, रेट इक्वल टू यानी आर इक्वल टू, यहाँ पर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू हटा, अगर प्रोपोर्शनलिटी लगा देंगे तो के हट जाएगा, ठीक है। तो rate equal to K A plus two B, या ऑप्शन नंबर सी दिया गया rate equal to K A plus A B का स्क्वायर, या rate equal to K C D A और बी का स्क्वायर। तो आपको बताना है कि इसमें से करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों आपको बताते हैं जो इसका करेक्ट आंसर बनेगा वो बनेगा के, यानी कि rate of reaction equal to K नियतांक जोड़ेंगे ए और बी का स्क्वायर। यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा option number C, correct answer हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः आपका है the differential rate law for the reaction H two plus I two gives out two H I R. अब ये आपका रिएक्टेंट दिया गया है और ये आपका प्रोडक्ट है, ठीक है। अब आपका बताना इसका डिफरेंशियल फॉर्म कैसे हम लिखेंगे। डिफरेंशियल फॉर्म, तो डिफरेंशियल फॉर्म कैसे लिखते हैं, जब रिएक्टेंट, अगर रिएक्टेंट की बात करें तो रिएक्टेंट क्या होता है, डिक्रीज करता है, ठीक है, लेकिन प्रोडक्ट क्या होता है, बढ़ता है। अब रिएक्टेंट जब हम डिक्रीज करेंगे तो यहाँ पर माइनस चार्ज आएगा। अब लिखेंगे कैसे, तो हम इसको लिखेंगे minus D H two upon D T equal to, फिर माइनस लगाएंगे, यहाँ पर आई है, ठीक है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे D I two upon D T. अब जब हम प्रोडक्ट की तरफ बढ़ेंगे तो रिएक्टेंट, आप प्रोडक्ट क्या करता है, टाइम के साथ बढ़ता है, तो यहाँ पर प्लस आ जाएगा, plus one upon two D H I upon D T, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आपका करेक्ट ऑप्शन यही होगा, ठीक है। इसी प्रकार से कई प्रकार के रिएक्शन आप हल करने का प्रयास कर लीजिएगा, क्योंकि सेम क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, हो सकता है रिएक्शन कुछ अलग दे दे। चलिए क्वेश्चन नंबर सात है, D K of ninety two U twenty five is dot dot order of reaction. यहाँ पर ऑर्डर ऑफ रिएक्शन पूछा गया है कि इसका ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या होगा, जीरो, फर्स्ट, सेकंड या थर्ड। तो दोस्तों जो इसका ऑर्डर आप निकालेंगे तो इसका ऑर्डर जो आएगा वो क्या आएगा, इसका ऑर्डर आएगा फर्स्ट, ये फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है। यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number B, it's correct option. Okay, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। आपका अगला प्रश्न है आर्हीनियस इक्वेशन। इनमें से आपको बताना है कि आर्हीनियस इक्वेशन is, आपका ऑप्शन दिया गया D I N K upon D T equal to del E A upon R T. Option B दिया गया है D I N K upon D T equal to D E A upon R T square. Option C है D I N K upon D T equal to minus D E A R T square, या ऑप्शन नंबर डी आपका दिया गया है दोस्तों D I N K upon D T equal to minus del E A upon R T. तो दोस्तों आपको बता दें इनमें से जो आर्हीनियस इक्वेशन है वो क्या हो जाएगा, आर्हीनियस इक्वेशन जल्दी से आप सभी लोग बता दीजिए। तो आर्हीनियस इक्वेशन जो हो जाएगा वो हो जाएगा del D I N K upon D T equal to del E A R T का स्क्वायर। आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी करेक्ट होगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। आपका जो अगला प्रश्न है वो है order of reaction can be. Order of reaction can be यानी ऑर्डर ऑफ रिएक्शन हो सकता है जीरो, फ्रैक्शन, होल नंबर या इंटीजर फ्रैक्शन या जीरो। चलिए आप सभी लोग बताइए कि जो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन है क्या वो जीरो हो सकता है, क्या वो एक फ्रैक्शन हो सकता है, या होल नंबर हो सकता है, या इंटीजर फ्रैक्शन या जीरो हो सकता है। चलिए सभी लोग आंसर करके बताएंगे क्वेश्चन नंबर नौ। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इंटीजर फ्रैक्शन जीरो।
Order of reaction can be integer, order of reaction एक इंटीजर भी हो सकता है, फ्रैक्शन भी हो सकता है और जीरो भी हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस है which one of the following is true for the exothermic reaction. इनमें से एक्सोथर्मिक रिएक्शन के सापेक्ष में कौन सा सही है? ऑप्शन दिया गया है आपका A number plus del H, option B है minus del H, option C है plus minus del H, option D दिया गया है नन ऑफ द दीज. दस नंबर प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number B minus del H. यही जो है एक्सोथर्मिक रिएक्शन के सापेक्ष में सही है। यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ओके, चलिए अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। आपका अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, which one of the following यानी इनमें से कौन सा reaction hold good for the exothermic reaction. इनमें से कौन सा रिएक्शन एक्सोथर्मिक रिएक्शन के सापेक्ष में अच्छा बिहेव करता है? आपका ए नंबर ऑप्शन है H R equal to H P, या बी नंबर है H R is greater than H B P, या सी नंबर है H R is less than H P, या नन ऑफ these. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह, उसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं। आपका अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर बारह। सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, जो भी छात्र छात्राएँ हमारे साथ जुड़ चुके हों चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। 3rd semester की क्लास अब नियमित संचालित की जाएगी, जिनका ऑब्जेक्टिव पेपर होना है उनके लिए डेली क्लास लगाई जाएगी। ठीक है, तो बिल्कुल निश्चिंत रहिए, आपकी क्लास रोज रात आठ बजे संचालित होगी। क्वेश्चन नंबर बारह आपका है the equilibrium constant K P and K C are related as. K P और के सी किससे रिलेटेड हैं, किससे संबंध रखते हैं? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है K P equal to K C del N upon R T. Option B आपका है K P minus K C equal to R T del N, और ऑप्शन सी दिया गया है K P equal to K C R T del N A, और ऑप्शन डी दिया गया है K P equal to K C R T del N. दोस्तों प्रैक्टिस के तौर पर मैं करा रहा हूं क्योंकि आपका एग्जाम नज़दीक है। अगर एक एक ऑप्शन को हम समझाते हुए चलेंगे तो उसमें बहुत ही समय लगेगा। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा समय जाएगा और आपके पास समय कम है, तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करने का प्रयास करिए। आप ये मानिए कि क्वेश्चन पेपर जो आएगा वो यहीं से आएगा। ठीक है, चलिए तो बारह नंबर प्रश्न का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, यानी the equilibrium constant K P and K C are related as K P equal to K C R T की पावर डेल एन। ओके, यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर तेरह आपका है फॉर द रिएक्शन, यहाँ पर एक रिएक्शन दिया गया है two H I G और H two G plus I two gas. अब ये देखिए, जब भी आपको इस तरह का सिंबल देखिए, यानी कि दोनों रिएक्शन ये प्रदर्शित कर रहा है। अगर हम H two plus I two का रिएक्शन करें तो हमें मिल जाएगा टू एच आई, ठीक है। अब ये आपको दिखाना है कि ये कौन सा संबंध स्थापित कर रहा है, ये रिएक्शन क्या दिखा रहा है, K P is greater than K C या K C is greater than K P या K P equal to K C या K P equal to two K C. चलिए इसका आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर तेरह। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दोस्तों, K P equal to K C. K P जो है वो बराबर है किसके, के सी के, क्योंकि ये दोनों इक्वेशन बराबर हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। आपका क्वेश्चन नंबर चौदह है, on the increasing pressure boiling point of liquid, यानी कि ऑन इंक्रीजिंग प्रेशर यानी कि pressure boiling point of liquid, यानी कि लिक्विड का अगर हम प्रेशर इंक्रीज करें तो उसका बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, डिक्रीज करेगा, इंक्रीज करेगा, नो चेंज यानी कोई परिवर्तन नहीं होगा, या नन ऑफ these. तो दोस्तों आपको बता दें, जब आप लिक्विड के प्रेशर को इंक्रीज करेंगे तो इसका जो बॉइलिंग पॉइंट होगा वो क्या करेगा, इंक्रीज करेगा, यानी इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर बढ़ते हैं। आपका पंद्रह नंबर प्रश्न है, according to law of mass, यानी कि according to law of mass, law of mass के अनुसार action for the reaction, action for the reaction two A plus B gives out product, यानी ये रिएक्टेंट है, ये आपका प्रोडक्ट, विच इक्वेशन होल्ड्स, इनमें से कौन सा इक्वेशन हमें मिलेगा, रेट इक्वल टू के ए स्क्वायर बी या rate equal to K A B का वन अपान टू यानी पावर वन अपान टू, या rate K equal to, rate equal to K A B या rate equal to K A B का स्क्वायर। चलिए तो इस क्वेश्चन को मैं बता दूं, ये क्वेश्चंस आपका ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट करेगा, क्योंकि जब आप अगर लॉ ऑफ मास एक्शन की बात करें तो rate of mass action is directly proportional to A की पावर ए बी की पावर बी। तो इस प्रकार से इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर सोलह आपका है, standard Gibbs free energy change del G naught and equilibrium constant K P are related as. Option number A दिया गया है K P equal to minus R T in del G naught, या ऑप्शन बी दिया गया है K P equal to one upon R T minus G naught, या ऑप्शन सी है K P del G naught upon R T, या डी दिया गया है K P equal to E del G naught upon R T. ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा सोलह नंबर प्रश्न का वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी K P equal to E del G naught upon R T. Standard Gibbs free energy change del naught, यानी जब हम standard Gibbs free energy change करेंगे डेल not, तो इक्विलिब्रियम जो कांस्टेंट होगा के पी वो किससे संबंध रखेगा, K P is equal to E del naught upon R T. Okay, यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर सत्रह है आपका, the value of equilibrium constant according to the temperature change in dependent by the volume of equilibrium constant. ठीक है, volume of equilibrium constant according to temperature, यानी टेम्परेचर के अनुसार change is dependent by van't Hoff isotherm या वांट हॉफ आइसोकोर या ले चैटेलियर्स प्रिंसिपल या नन ऑफ these. तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number B, van't Hoff isochore. The value of equilibrium constant according to temperature change by disputed by van't Hoff isochore. Okay, आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, phase rule was first suggested by. जो फेज रूल था वो पहली बार किसके द्वारा सजेस्ट किया गया था? क्या वो फैराडे के द्वारा सजेस्ट किया गया था या रदरफोर्ड ने या फिर विलार्ड गिब्स ने? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि विलार्ड गिब्स ने फेज रूल को पहली बार सजेस्ट किया था। यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, मैथमेटिकली फेज रूल में भी स्टैंडर्ड एज। जो मैथमेटिकली फेज रूल है वो किस प्रकार का स्टैंडर्ड किया गया है? क्या वो ऑप्शन नंबर ए मैच करेगा, यानी F equal to C minus P plus two, या फिर बी ऑप्शन है आपका F equal to C plus P minus two, या ऑप्शन सी दिया गया है F minus P equal to C plus two, या ऑप्शन डी दिया गया है F plus P equal to C minus two. तो मैथमेटिकली फेज रूल जो है वो स्टैंडर्ड किस प्रकार से किया गया है दोस्तों? वो स्टैंडर्ड किया गया है F equal to C minus P plus two, यानी कि यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। Sulphur system is, sulphur system is a one component system या टू कंपोनेंट सिस्टम या थ्री कंपोनेंट सिस्टम या नन ऑफ these. तो आपको बता दें sulphur system is a one component system, यानी कि आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आपका जो अगला प्रश्न है दोस्तों वो आपके स्क्रीन पर है, when pressure is increase the transition temperature. जब हम प्रेशर को इंक्रीज करेंगे तो जो ट्रांजिशन टेम्परेचर है वो क्या डिक्रीज करेगा, इंक्रीज होगा या रिमेन्स अनचेंज होगा या फ्री डिक्रीजेस इन इंक्रीजेस। तो दोस्तों आपको बता दें जब आप प्रेशर, यानी कि जब आप ट्रांजिशन टेम्परेचर का प्रेशर इंक्रीज करेंगे तो जो, माफ़ करिएगा, when pressure यानी कि जब हम प्रेशर को इंक्रीज करेंगे, जब हम प्रेशर को बढ़ाएँगे तो ट्रांजिशन टेम्परेचर क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर। आपका अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिया गया है, है when one of the following which, माफ करिएगा, which one of the following is known as considered phase rule. इनमें से कौन सा एक कंसीडर्ड फेज रूल कहलाता है? आपका ऑप्शन है option number A F equal to C plus D, या ऑप्शन बी है F equal to C minus P plus one, या ऑप्शन सी दिया गया है F equal to C minus P plus two, या ऑप्शन डी दिया गया है F plus D equal to C plus two. तो आपको बता दें इनमें से जो फेज रूल होगा दोस्तों वो हो जाएगा F equal to C minus P plus one, यानी कि यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आपका जो अगला प्रश्न है वो है इन O2 system यानी carbon dioxide system, in O2 system the number of degree of freedom present on curve is, ठीक है, CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड सिस्टम में number of degree, number of degree of freedom present curve is zero या वन या टू या फिर थ्री। तो दोस्तों आपको बता दें CO2 system में number of degree of freedom जो प्रेजेंट है वो कितना है, वन है। यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। ऑप्शन नंबर आपका अगला प्रश्न है on increasing pressure melting point of solid CO2, यानी जब हम टेम्परेचर को बढ़ाएँगे तो सॉलिड CO2 की मेल्टिंग पॉइंट क्या होगी, क्या वो इंक्रीज करेगी, क्या वो डिक्रीज होगा, या रिमेन्स कांस्टेंट रह जाएगा, वही रह जाएगा, या नन ऑफ these. तो आपको बता दें जब आप इंक्रीज यानी प्रेशर को बढ़ाएँगे सॉलिड CO2 की तो इसकी जो मेल्टिंग पॉइंट होगा वो क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आपका जो अगला प्रश्न है at a triple point, at a triple point, triple point पर both the temperature and pressure are fix. Triple point पर क्या टेम्परेचर और प्रेशर दोनों फिक्स होते हैं, या only the temperature is fix, केवल और केवल टेम्परेचर फिक्स होता है, या ओनली प्रेशर फिक्स होता है, या some time temperature and some time pressure fix होता है। आपको बताना है कि जब ट्रिपल पॉइंट पर क्या टेम्परेचर और प्रेशर दोनों फिक्स होते हैं, या केवल और केवल टेम्परेचर फिक्स होता है, या केवल और केवल प्रेशर ही फिक्स होता है, या कभी-कभी टेम्परेचर और कभी-कभी प्रेशर फिक्स होता है।
तो आपको बता दें दोस्तों, ट्रिपल पॉइंट पर टेम्परेचर और प्रेशर दोनों फिक्स्ड होते हैं। यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर दो आपका दिया गया है डिग्री, माफ करिएगा, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है degree of freedom present, degree of freedom यानी स्वतंत्रता की कोटि on the triple point, degree of freedom present in on the triple point of the single component system is. ठीक है, स्वतंत्रता की कोटि ट्रिपल पॉइंट पर सिंगल कंपोनेंट सिस्टम जो उसका होता है वो कितना होता है, जीरो होता है, एक होता है, या दो होता है, या तीन होता है। तो degree of freedom present on triple point of single component system is zero. यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। आपका अगला प्रश्न है a system with zero degree, a system with zero degree of freedom is known as. ठीक है, एक सिस्टम जिसके साथ जो डिग्री ऑफ फ्रीडम है वो जीरो है, वो क्या कहलाएगी? वो मोनोवेरेंट कहलाएगी या फिर इनवेरेंट कहलाएगी या नन ऑफ एबव कहलाएगी। तो ये क्या कहलाएगी? इनवेरेंट कहलाएगी। यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। सभी लोग इन सभी प्रश्नों को तैयार करते रहिए और जिनको इसका आंसर पता है कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करते रहिए, क्योंकि कमेंट जब आप करेंगे तभी आपको पता चलेगा, तभी आप इसको सॉल्व कर पाएंगे। प्रयास यह करिए जब भी ऑब्जेक्टिव आप तैयार करें तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें। आप जैसे मैं क्लास पढ़ा दे रहा हूँ, कम से कम इसका चार बार रिवीजन करिएगा, सारे के सारे प्रश्न आपके दिमाग में फीड हो जाएंगे। क्वेश्चन अभी आपको तैयार करने का समय नहीं है कि अब आप ऑप्शन क्वेश्चन को समझ सकें, एक एक क्वेश्चन को लेकर समझें। अब आपके पास यह है कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को अपने माइंड में सेट करना, ठीक है। तो वो कैसे होगा? वो प्रैक्टिस से होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, the compressibility factor of an ideal gas is. Compressibility factor बताना है एक आइडियल गैस का, क्या वो जीरो होगा, वह इनफाइनाइट होगा, या टू होगा, या फिर वन होगा। तो the compressibility factor of an ideal gas is one. ठीक है, यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। आपका जो अगला प्रश्न है दिया गया है the unit of van der Waals constant A is. ठीक है, वंडरवाल कांस्टेंट ए की यूनिट क्या होगी? मोल एटम इनवर्स होगी, या एटम इनवर्स मोल होगी, या फिर litre square atom inverse mole, या एटम लीटर के माइनस टू मोल होगी। तो बता दें आपको the unit of van der Waals constant A is mole atom inverse, यानी कि आपका यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, a gas can not be liquefied if for a gas temperature is greater than. एक gas can not be liquefied, एक गैस जो है वो कैन not यानी कि नहीं लिक्विफाइड किया जा सकता if फॉर ए गैस, यानी कि एक gas temperature greater than, greater than critical temperature या फिर क्रिटिकल प्रेशर या क्रिटिकल वॉल्यूम या क्रिटिकल डेंसिटी। तो आपको बता दें एक gas can not be liquefied if for a gas temperature is greater than critical temperature. Okay, यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा, वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। इसको आप याद रखिएगा, इस टाइप के क्वेश्चन जरूर आपको मिलेंगे। ठीक है, और जब आपका पेपर हो जाए तो आप टेलीग्राम पर हमें सेंड जरूर कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, at a temperature at a constant pressure the specific heat of gas M W equal to eighty is zero point one two five eight. दिया गया है एट कांस्टेंट, यानी कि एट कांस्टेंट प्रेशर, यानी जब प्रेशर कांस्टेंट रहे, स्पेसिफिक हीट किसी भी, अ, गैस का स्पेसिफिक हीट जो है वो M W equal to eighty है। ठीक है, इस M W zero point one two five, तो ये क्या हो जाएगा, ये क्या, अ, ट्राई एटॉमिक होगा या डाई एटॉमिक होगा या मोनो एटॉमिक होगा या एच टू होगा। तो ये एच टू यानी कि हाइड्रोजन के कारण ऐसा होगा। ठीक है, यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। आपका अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। ठीक है, आपको अगर दिख नहीं रहा होगा दोस्तों क्लियरिटी, तो आप लोग अपने, अ, जो है वीडियो की क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा यूट्यूब में जा कर के कॉर्नर पे, ठीक है, थ्री डॉट पे जा कर के और इसकी क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा, कम से कम आप 450 पे देखिएगा, आपको क्लियर दिखेगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न दिया गया है, the temperature at which the second virial coefficient of real gas is zero is known as. Temperature at which second virial coefficient of a real gas is zero known as critical temperature, boiling point या बॉयल्स टेम्परेचर या फ्रीजिंग पॉइंट। तो दोस्तों आपको बता दें, जब टेम्परेचर की बात हो, temperature at which second virial coefficient, second virial coefficient में तो रियल गैस जो होगा, अगर रियल गैस जीरो है तो वो क्रिटिकल टेम्परेचर कहलाएगा। क्या कहलाएगा? क्रिटिकल टेम्परेचर कहलाएगा। आपका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। आपका अगला प्रश्न है, kinetic energy of an ideal gas is, kinetic energy of an ideal gas is. ठीक है, आपको बतानी है काइनेटिक एनर्जी किसी एक आदर्श गैस के लिए। आपका ऑप्शन दिया गया है five upon two N R T, option B दिया गया है three upon two N R T, या ऑप्शन सी है three by two N R T square, या ऑप्शन डी दिया गया है three by two N R T square T. तो आपको बता दें kinetic energy for an ideal gas is three by two N R T. Okay, यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। कल की क्लास में हिंदी और इंग्लिश दोनों तरह का मॉडल पेपर होगा। प्रयास करूंगा कि एक यूनिवर्सिटी से मैंने एक स्टूडेंट से मंगवाया है, केवल और केवल हिंदी में वो सीरीज़ है, ठीक है, लेकिन उसमें अधिकांश प्रश्न रॉन्ग है दोस्तों, उसका आंसर सीट बहुत ही गलत है, क्योंकि जो विभिन्न विभिन्न पब्लिकेशन के सभी लोग सीरीज़ तो बना रहे हैं, लेकिन उस सीरीज़ में कम्प्लीटली जो आंसर हैं वो सही नहीं मिल पा रहे हैं, उनका जो आंसर सीट है वो गलत है। इस वजह से आप लोग भी धोखा खा जाते हैं। और कई बार हमने क्या किया कि जल्दीबाजी में हमने क्या किया कि कई प्रकार के जो है सीरीज़ लिया और उनसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चूज करके आप लोग को बता दिया, और उसमें आंसर सीट मैंने हर एक ऑप्शन को ना चेक करके आंसर सीट ना देखा और उसके अंदर मैंने बता दिया। अब क्या हुआ कि वो सारे इसका लगभग लगभग उसमें से चालीस से पचास परसेंट क्वेश्चन रॉन्ग निकल गए। तो इस तरह से आपको ध्यान देना है, सीरीज़ में जब भी क्वेश्चन दिया रहे तो एक बार आप ज़रूर चेक कर लिया करिए, किसी पर भी डाउट अगर आपको लगे तो, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है the van der Waals equation for N mole of a real gas is. ठीक है, वांडरवाल इक्वेशन बताना है N mole of real gas के लिए। ठीक है, आपका ऑप्शन दिया गया है A P plus A upon B square B minus B, A B वाला बी नहीं है दोस्तों, B minus B equal to N R T. ये ऑप्शन बी दिया गया है P plus A upon B square V plus B equal to N R T. ये ऑप्शन सी दिया गया है P plus N square A B square B minus N B equal to N R. आपको बता दें van der Waals equation for N mole of real gas के लिए जो होगा वो हो जाएगा P plus N का स्क्वायर ए अपान बी का square V minus N V equal to N R. यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर बनेगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। आपका अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है where P is too high the van der Waals equation becomes. अगर P जो है वो हाई है, यानी इसका pressure, when pressure too high, यानी प्रेशर हाई है तो वांडरवाल इक्वेशन बिकम, यानी वांडरवाल इक्वेशन क्या होगा, वांडरवाल इक्वेशन क्या होगा, P B equal to R T minus A upon B होगा, या P B equal to R T plus P B होगा, या फिर P B equal to N R T होगा, या फिर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी P B equal to R T minus P B. तो आपको बता दें जब प्रेशर हाई होगा तो वांडरवाल इक्वेशन जो हो जाएगा वो हो जाएगा P B equal to R T plus P B हो जाएगा। यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला जो प्रश्न है वो है the unit of वेंसर van der Waals constant A is. Unit पूछी गई है कि वांडरवाल कांस्टेंट की यूनिट क्या होगी, तो जिसकी यूनिट जो होगी दोस्तों हो जाएगी M six atoms mole inverse हो जाएगी। यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इस टाइप के क्वेश्चन मैंने पहले भी सॉल्व करा दिए हैं, तो इसको आप देख लीजिएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। आपका जो अगला प्रश्न है, at which temperature the density of liquid is equal to gas. At the temperature, at which temperature यानी किस टेम्परेचर पर द डेंसिटी ऑफ लिक्विड यानी कि जो लिक्विड की डेंसिटी है वो इक्वल होगी गैस के, यानी गैस के बराबर होगी बॉइलिंग पॉइंट पर या फिर मेल्टिंग पॉइंट पर या फिर क्रिटिकल, क्रिटिकल टेम्परेचर पर या एब्सोल्यूट टेम्परेचर पर। तो आपको बता दें at which temperature the density of liquid, density of liquid is equal to gas boiling point. Boiling point पर क्या होगा कि density of liquid is equal to gas, ठीक है। डेंसिटी जो रहेगी वो लिक्विड डेंसिटी ऑफ लिक्विड यानी लिक्विड की जो डेंसिटी है वो गैस के बराबर कब होगी, बॉइलिंग पॉइंट पर। यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न आपका है the temperature at which real gas, the temperature at which real gas obey the ideal gas law at a range of pressure is called, range of pressure is called critical temperature, Boyle's boil temperature या इन्वर्जन टेम्परेचर या रेड्यूस्ड टेम्परेचर। तो at the temperature at which real gas obey the ideal gas law over the range of pressure is called boil temperature. क्या कहलाएगा, बॉयल टेम्परेचर कहलाएगा। आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बॉयल टेम्परेचर, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा इस पे। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए आपके स्क्रीन पर है, एट हाई टेम्परेचर यानी कि हाई टेम्परेचर पर एंड लो प्रेशर, जब हाई टेम्परेचर हो और लो प्रेशर हो the van der Waals equation तब कैसा होगा। ऑप्शन ए दिया गया है P plus A upon B square M B M equal to R T या P B M equal to R T, या ऑप्शन सी है P B M minus B equal to R T, या ऑप्शन डी दिया गया है P plus A upon B square M B की power M minus B equal to R T. तो दोस्तों हाई टेम्परेचर, जब हाई टेम्परेचर रहेगा, टेम्परेचर हाई हो, जब टेम्परेचर बढ़ा दिया जाए और प्रेशर लो कर दिया जाए, ठीक है, तो वान डर वाल इक्वेशन जो होगा वो हो जाएगा, क्या हो जाएगा, P plus A upon B square M B की power B M minus B equal to R T, यानी ऑप्शन यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही होगा। क्या सही हो जाएगा दोस्तों, डी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा यहाँ पर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न पर बढ़ेंगे। इस टाइप के क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे, इसलिए मैं बार-बार इन प्रश्नों को रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि आप लोग इनको तैयार कर लीजिए। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपका है liquid crystal exhibit. Liquid crystal है वो क्या एक्सपिट करता है, आइसोट्रॉप या एनसियोट्रॉप या फिर मेमोट्रॉप या एजोट्रॉपी।
तो आपको बताना है लिक्विड क्रिस्टल एक्सिबिट आइसोट्रॉपी। यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, आइसोट्रॉपी इज करेक्ट ऑप्शन। अगला प्रश्न है डिबाई फोर्स इन्वॉल्व। डिबाई फोर्स में क्या इन्वॉल्व होता है? डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन होता है या फिर डाइपोल इंड्यूस्ड डाइपोल इंटरेक्शन या temporary dipole induced dipole interaction होता है या हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। तो आपको बता दें डिबाई फोर्स में इन्वॉल्व होता है, क्या इन्वॉल्व होता है? Dipole dipole induced dipole interaction. यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आपका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। आपका अगला प्रश्न है the arrangement of molecule, the arrangement of molecule in a liquid is of which range, modified, short, long या नन। तो the arrangement of molecule in liquid in which range, यानी कि शॉर्ट रेंज में, the arrangement of molecule in liquid is of which range, यानी शॉर्ट रेंज में, ठीक है। यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा short range. The short range of molecule in liquid is of which range, okay. चलिए नेक्स्ट प्रश्न है the liquid crystalline model considered liquid as liquid solid, hydrogen bonding solid या मॉडिफाइड सॉलिड या नन ऑफ दीज. तो यहाँ पर हो जाएगा आपका सही आंसर मॉडिफाइड, मॉडिफाइड फीड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question की तरफ बढ़ेंगे। आपका अगला प्रश्न है लिक्विड क्रिस्टल में भी यूज, लिक्विड क्रिस्टल कहाँ पर यूज किया जाता है? To detect tumours in the body, या फिर ऑप्शन बी दिया गया है इन कमर्शियल, या ऑप्शन सी है इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्ले इंस्ट्रूमेशन, या ऑल ऑफ एबव। तो आपको बता दें liquid crystal may be use, may be use detect tumour in body in electronic display instruments in commercial instruments, ठीक है। यानी यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ एबव हो जाएगा। लिक्विड क्रिस्टल का यूज़ हम इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्ले, डिस्प्ले इंस्ट्रूमेशन के लिए भी करते हैं, इंस्ट्रूमेंट के लिए भी करते हैं, ट्यूमर और बॉडी के लिए भी करते हैं, कमर्शियल इंस्ट्रूमेशन के लिए भी करते हैं। यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा। अगला प्रश्न है ion ion dipole interaction case case solubility आप, ठीक है। आयन आयन डाइपोल इंटरेक्शन की सॉल्युबिलिटी क्या होगी? यहाँ पर दिया गया है मॉलिकुलर सॉलिड या आयनिक सॉलिड या कोवेलेंट सॉलिड या मेटालिक सॉलिड। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा ion ion, ion dipole interaction solubility of ionic solid. यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। सभी लोग से मेरा निवेदन है वीडियो को लाइक कर दीजिए। जो भी छात्र छात्राएं हमारे साथ जुड़ चुके हों, चैनल पर जितने भी छात्र छात्राएं पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपका है strong intermolecular force are found in, मजबूत यानी कि मजबूत इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स कहाँ पर पाया जाता है, गैस में, लिक्विड में या नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड में या क्रिस्टलाइन सॉलिड में। तो आपको बता दें strong intramolecular force are found in crystalline solid. यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर बनेगा वो ऑप्शन नंबर डी बनेगा। ठीक है, डी नंबर आपका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिया गया है, liquid show definite shape. Liquids जो है वो डिफाइनाइट शेप शो करता है, कब शो करता है? इन शॉर्ट रेंज यानी शॉर्ट रेंज में, या फिर लॉन्ग रेंज में, या फिर लाइक सॉलिड, या देयर इज नो स्ट्रक्चर। तो आपको बता दें liquid show definite shape in short range, यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। आपका अगला प्रश्न है, वन में considered the fourth state of matter is solid state, mesomorphic state या प्लाज्मा स्टेट या क्रिस्टलाइन स्टेट। तो one may considered a fourth state of matter as plas, plasma state, यानी आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, यानी यहाँ पर आपका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी है। अगला प्रश्न देखते हैं, for a stable solid showing the morphi, mesomorphic state, stable solid के लिए यानी कि for stable solid, stable solid show करता है meso mesomorphic state, transition point equal to melting point, या फिर transition point is greater than melting point, या transition point is greater than melting point, या फिर दिया गया है नन ऑफ these. तो आपको बता दें for the stable solid showing mesomorphic, यानी कि दिखाता है mesomorphic state, transition point is greater than melting point. यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। आपका अगला प्रश्न दिया गया है कि soap show specific state in at low ordinary temperature, at high temperature, at low temperature या ऑल, ऑल द टेम्परेचर। तो soap, soap show specific state at high temperature, यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा। चलिए लिक्विड है, यानी लिक्विड के पास क्या होता है, डिफाइनाइट शेप होता है, या फिर ऑप्शन बी दिया गया डिफाइनाइट शेप और वॉल्यूम होता है, या डिफाइनाइट वॉल्यूम होता है, या फिर नन ऑफ these. तो liquid shape, liquids है, लिक्विड्स के पास क्या होता है, डिफाइनाइट वॉल्यूम होता है। ठीक है, डिफाइनाइट वॉल्यूम, यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी होगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। आपका अगला प्रश्न है E D T A is example of, तो ये एग्जाम्पल है हेक्साडेंटेट लिगेंड्स का। किसका? हेक्साडेंटेट लिगेंड का। यहाँ पर आप क्वेश्चन दिया गया है IUPAC name of the complex C O O N O N H three की power five S O four is. अब इसका आपको आईपीएससी नाम बताना है। देखिए आईपीएससी नाम पूछा जाएगा, लगभग लगभग तीन से चार क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट था वो मैंने यहाँ पर चूज कर दिया है। तो इसका आईपीएससी नाम क्या होगा? C O O N O N H three की power five S O four is. तो इसका जो आईपीएससी नाम होगा दोस्तों वो हो जाएगा नाइट्रियोपेंटामाइन कोबाल्ट थर्ड। यहाँ पर आपका ऑप्शन मैच करेगा ऑप्शन नंबर सी, यानी nitro pentamine cobalt third sulphate. आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, आपका जो अगला प्रश्न है the complex C O E N की square C L C H three C L two is named as. देखिए आईपीएससी नाम यहाँ पर बहुत ही टफ है दोस्तों निकालना। मैं आपको कल की क्लास में आईपीएससी नाम कैसे फाइंड करते, कैसे निकालते हैं आईपीएससी नाम नोमेनक्लेचर करना, वो मैं आपको बता दूंगा। यहाँ पर जो प्रमुख हैं जो पूछे जाने की संभावना है उसको मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछा गया है सी ओ ई एन का square C L N H three C L two is named as. तो इसका जो आईपीएससी नाम हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा chlorobis ethylene diamine, chlorobis ethylene diamine amine cobalt third chloride. यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, आपका अगला प्रश्न है IUPAC name of the complex C R E N cube N I C N five is. अब देखिए यहाँ पर C R E N three दिया गया है, तो इसका जो आप अगर निकालेंगे तो यह हो जाएगा ट्राइस, ट्राइस इथाइलेमाइन क्रो, क्रोमियम, क्योंकि यहाँ पर दिया गया है chromium C R chromium third pentacyano nickelate third हो जाएगा। यहाँ पर इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर आपका डी रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे, आपका अगला प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया है दोस्तों। अगला प्रश्न है ये है the stability which deals with metal ligands bond energies is called. The stability जो डील करती है मेटल लिगेंड बॉन्ड एनर्जी से वो क्या कहलाती है? वो रिजोनेंस स्टेबिलिटी कहलाती है या फिर काइनेटिक स्टेबिलिटी कहलाती है या फिर थर्मोडायनेमिक स्टेबिलिटी या नन ऑफ these. तो the stability which deals with metal ligands bond energies is called thermodynamic stability. यहाँ नहीं, आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी करेक्ट ऑप्शन होगा। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आपका अगला प्रश्न है the stability which deal with rate of mechanism of chemical reaction is called. Thermodynamic stability या फिर काइनेटिक स्टेबिलिटी या रिजोनेंस स्टेबिलिटी या नन ऑफ these. तो आपको बता दें द स्टेबिलिटी विच डील्स, जो डील्स करती है the rate of mechanism of chemical reaction is called kinetic stability. यानी आपका जो सही आंसर यहाँ पर होगा वो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। आपका अगला प्रश्न दिया गया है in the thermodynamic sense complex is called as stable and unstable या लेबल एंड अनस्टेबल या फिर इनर्ट एंड इनस्टेबल या इनर्ट एंड लिबाइट। तो आपको बताना है। तो दोस्तों बता दें in thermodynamic sense complex are called as stable and unstable. यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर बनेगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है in the kinetic sense complex are called. Kinetic sense में जो कॉम्प्लेक्स है वो क्या कहलाते हैं? तो वो कहलाते हैं इनर्ट एंड लिबाइट कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? इनर्ट एंड लिबाइट्स कहलाते हैं, लेबाइट्स कहलाते हैं दोस्तों। यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। यहाँ पर काइनेटिक सेंस कॉम्प्लेक्स पूछा गया था तो यहाँ इनर्ट और लेबाइट्स कहा जाएगा, और जब थर्मोडायनेमिक सेंस पूछा जाएगा तो स्टेबल और अनस्टेबल रहेगा। ठीक है, इतनी बात ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपका है। नेक्स्ट प्रश्न ये दिया गया है the complexes from which ligand, the complexes from which ligand present in the coordination space can be the easily replaced by another ligand are called. Inert complex या लिबाइल कॉम्प्लेक्स या फिर स्टेबल कॉम्प्लेक्स या फिर नन ऑफ दिस। अब बात करें यहाँ पर दिया गया है the complex from the ligand, complex from which ligand, तो कॉम्प्लेक्स है किस लिगेंड द्वारा प्रेजेंट होता है, present in coordination space can easily replace, यानी इजीली क्या करें उसको रिप्लेस किया जा सके अनदर लिगेंड से, वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है लिबाइल कॉम्प्लेक्स कहलाता है। क्या कहलाता है? लेबाइल कॉम्प्लेक्स कहलाता है। यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा वो option number B correct option होगा। ओके, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है the stability constant of complex compound is also known as initiation constant या डिसोसिएशन कांस्टेंट या फॉर्मेशन कांस्टेंट या नन ऑफ these. तो the stability constant of complex compound is known as formation constant, यानी आपका जो करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है para magnesium is para magnesium in the substance increase as, यानी पैरा मैग्नीशियम सब्सटेंस कब इंक्रीज करता है? The number of unpaired electron जब डिक्रीज होंगे, या number of unpaired electron increase होगा, या the number of unpaired electron increase करेंगे, या फिर नन ऑफ एबव। तो आपको बता दें जब paramagnesium in the sub substance increase as the number of unpaired electron increases, यानी आपका जो सही आंसर होगा यहाँ पर वो हो जाएगा option number C is correct option. Okay, next प्रश्न दिया गया है paramagnetic substance, paramagnetic substance in magnetic field expresses loss of weight, increases in weight, या नो चेंज इन वेट, या नन ऑफ दी. तो paramagnetic substance in magnetic field, यानी पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस जो है वो मैग्नेटिक फील्ड में किस प्रकार से एक्सप्रेस करेगा, उसका जो वेट होगा वो क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। ठीक है, यानी यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न जो है, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, दिया गया है which of the following has magnetic moment, which of the following has magnetic moment 5.92 B M, F E two plus का, या फिर एन आई टू प्लस का, या एफ ई थ्री प्लस का, या टी आई टू प्लस का। तो इसमें से जो मैग्नेटिक मोमेंट यानी कि 5.92 वी एम जो मैग्नेटिक मोमेंट होगा वो किसका होगा, एफ ई थ्री प्लस का होगा, यानी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखिए, which of the following ions has highest magnetic moment, इनमें से किस आयन के पास सबसे हाईएस्ट मैग्नेटिक मोमेंट है? क्या सी एक्स थ्री प्लस के पास है, या सी यू टू प्लस के पास है, या जेड एन टू प्लस के पास है, या फिर एम एन टू प्लस। तो आपको बता दें इनमें से एम एन टू प्लस के पास हाईएस्ट मैग्नेटिक मोमेंट है। यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है the magnetic moment of a transition metal. Magnetic moment पूछा गया है किसका, एक ट्रांजिशन मेटल आयन का, जो इसका जो मान है वो three two point eight three B M है। The number of unpaired electron present in the ion, यहाँ पर आपको बताना है कि कितने नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इसमें प्रेजेंट हैं। तो नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आपको निकालना पड़ेगा, इसको जब सॉल्व करेंगे तभी निकलेगा। दोस्तों इसका आंसर मुझे करेक्टली नहीं पता है, मैं आपको कमेंट सेशन में इस क्वेश्चन का आंसर बताने का प्रयास करूँगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला जो प्रश्न दिया गया है which of the following is paramagnetic, इनमें से आपको बताना है कि कौन सा पैरामैग्नेटिक, कौन सा इनमें से कौन सा पैरामैग्नेटिक है। ठीक है, ऑप्शन ए दिया गया है एन आई सी ओ की पावर फोर या N I C N four minus two, या सी ऑप्शन दिया गया है C O N H three की पावर सिक्स थ्री प्लस या N I C L four power two minus चार। तो इनमें से पैरामैग्नेटिक, तो पैरामैग्नेटिक हो जाएगा N I C L four की पावर टू। यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। आपका अगला प्रश्न है among the following ion which has highest paramagnetism. इनमें से बताना है कि किसके जो इनमें से कौन सा किसके पास हाईएस्ट पैरामैग्नेटिज्म है। C R H two six power power six three plus या F E H two power six two plus या फिर C U H two O की पावर फोर टू प्लस या Z N H two O power four plus two. तो बता दें आपको इनमें से जो आपको बताना था सही answer among the following and the which has highest paramagnetism, तो पैरामैग्नेटिज्म जो हो जाएगा वो F E H two O की पावर सिक्स हो जाएगा और टू प्लस चार्ज। ओके, यहाँ पर आपका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। आपका अगला जो प्रश्न है दोस्तों वो है which of the following complex is diamagnetic. इनमें से कौन सा डायामैग्नेटिक है? ठीक है, C U N H three की पावर फोर टू प्लस या Z N N H three की पावर फोर प्लस टू या फिर सी ऑप्शन दिया गया है C R N H three की पावर सिक्स थ्री प्लस या फिर दिया गया F E H two O की पावर सिक्स टू प्लस। तो आपको बता दें दोस्तों इसमें जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ओके, ये जो है सबसे कॉम्प्लेक्स जो रहेगा ये डायमैग्नेटिक है। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। आपका अगला प्रश्न दिया गया है for A D square system, A D square system where electron spin are the parallel, its spin multiple, uh, multiplicity is 1, 2, 3 या 4. For AD system where electron spin is parallel, its spin multiplicity, multiplicity is 3. यानी यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर तीन होगा, यानी कि यहाँ पर सी आंसर सही होगा, जहाँ पर इसका जो निकल के आएगा वो तीन आएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की चर्चा कर लेते हैं। ये न्यूमेरिकल से संबंधित है तो इस प्रश्न को हमने नहीं सॉल्व किया था, डाइपोल मोमेंट है निकालना है इसका। चलिए अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है a symmetrical linear tri atomic molecule, इस, इसमें से symmetrical linear tri atomic molecule आपको ढूंढना है। तो यहाँ पर देखिए नाइट्रोजन ऑक्सीजन नाइट्रोजन दिया गया है, तो क्या ये सिमेट्रिकल है, क्या ये लीनियर ट्राई एटॉमिक मॉलिक्यूल है? बिल्कुल नहीं। यहाँ पर अगर बात करें ऑप्शन बी की, तो यहाँ पर क्लोरीन, क्लोरीन और एच जी दिया गया है, तो यहाँ पर ये ऑप्शन आपका सही होगा। करेक्ट ऑप्शन आपका नंबर बी हो जाएगा, क्योंकि ये क्या है, एक symmetrical linear tri, tri atomic molecule है। चलिए, an optically active substance to, एक ऑप्टिकली एक्टिव सब्सटेंस जो रहेगा वो क्या होगा, यूरिया, सुक्रोज, ऑक्सिलिक एसिड या फिर ट्यूरलिन। तो आपको बता दें an optically active substance to sucrose, यानी यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सुक्रोज। ठीक है, चलिए तो कुल मिलाकर के लगभग लगभग हमने हंड्रेड प्रश्न को चूज किया था आज की इस सीरीज़ में और उन सभी प्रश्नों को हमने डिस्कस भी कर दिया है। अगर आप यह हंड्रेड प्रश्न तैयार कर लेते हैं, हंड्रेड परसेंट का प्रैक्टिस कर लेते हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि एक एक ऑप्शन को आपको समझना बहुत ही दिक्कत है, क्योंकि पूरा का पूरा फिजिकल Chemistry है। फिजिकल Chemistry में अभी जो बायो ग्रुप से हैं उनको दिक्कत होगी, मैथमेटिक्स के स्टूडेंट को दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अब समय कम है, जैसे कि अलीगढ़ यूनिवर्सिटी का शायद कल या परसों में पेपर है, तो आप सब लोग इसको लगभग लगभग दो से तीन बार रिवीजन कर लीजिएगा। कल भी मैं आपको एक मॉडल पेपर कराऊंगा जो हिंदी और इंग्लिश में रहेगा, और मैं प्रयास यही करूंगा कि चुनिंदा पचास क्वेश्चन उसमें रहें और उन पचास प्रश्नों को मैं बहुत ही अच्छे से समझाने का आप लोग को प्रयास करूंगा, जो कि अदर क्वेश्चन भी आते हैं तो उस टाइप की आप सॉल्व कर पाएँ। दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग इस क्लास से लाभान्वित हो सकें। दूसरी बात, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। चैनल पर नए आए हैं मेरे मित्रों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और इसका पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा, पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर आपको मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, या आप सर्च कर लीजिए sp study point, ठीक है। जैसे ही सर्च करेंगे आपको हमारे चैनल मिल जाएगा, जहां से आप इस पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं, क्लास का नोटिफिकेशन भी मिल सकता है। ठीक है, अगर आपका कोई कमेंट है, क्वेश्चन है तो कमेंट सेशन में कमेंट करके बता दीजिएगा, आपके क्वेश्चन का जवाब जरूर दिया जाएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।